हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं अभी के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हमको नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing है। आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी ऐसी ट्रिक बताऊंगा फेसबुक से रिलेटेड जो शायद आपको पता नहीं होंगे। बहुत अच्छी अच्छी सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा। ओके दोस्तों, तो इस वीडियो को ज़रा सा भी स्किप मत कीजिएगा और एंड तक देखिएगा। ओके दोस्तों ये वीडियो जो है ये दो पार्ट्स में कंबाइंड होगी, यानी कि एक पार्ट मैं अभी डालूंगा, हो सकता है एक पार्ट बाद में डालूं, कुछ भी हो सकता है। ओके दोस्तों, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और ऐसी ऐसी सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा जो आपको शायद नहीं पता हो। फेसबुक का एक ओवरव्यू मैं आपको दूंगा। ओके दोस्तों, सबसे पहले हम खोलते हैं फेसबुक को और जानते हैं क्या क्या उसकी सेटिंग है जिनके बारे में जानना हमें बहुत ज़रूरी है। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले फेसबुक एप्लीकेशन हम अपने एंड्रॉयड फ़ोन में खोल लेंगे। यहाँ पे इस तरीके से देखने को मिलता है। ओके दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आता है सेटिंग एंड प्राइवेसी का। यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि डेटा सेवर। डेटा सेवर क्या काम करता है दोस्तों, यहाँ पे डेटा सेवर आप जैसे ही ऑन कर लेंगे तो देखिए दोस्तों ऊपर जैसा कि लिखा हुआ है, turning this on will reduce image size and stop videos from playing automatically to help use less data. इससे क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे अगर कोई भी इमेज आपको फेसबुक पे जो फीड्स पे शो होती हैं वो बहुत रिजोल्यूशन कम हो जाता है उनका, ओके, और इमेज साइज़ भी कम हो जाता है। और इसके अलावा ऑटोमेटिकली जो वीडियो प्ले हो जाती हैं, आप देखते होंगे जैसे स्क्रॉल करते हैं आप फेसबुक पर वीडियोस ऑटोमेटिकली स्क्रॉल होती हैं और चालू हो जाती हैं। ओके दोस्तों, तो वो उस चीज़ को ये स्टॉप करेगा जिससे आपका डेटा बहुत ज़्यादा रिड्यूस होगा, कम डेटा आपका फूकेगा। ओके दोस्तों, इसके अलावा और क्या है दोस्तों, यहाँ पे लैंग्वेज का ऑप्शन है। आप डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज यहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। जैसे कि आपको डिवाइस लैंग्वेज के अकॉर्डिंग आपने चालू कर रखा है, जैसे कि मैंने, आप चाहे तो इंग्लिश के अकॉर्डिंग चालू कर सकते हैं, hindi के अकॉर्डिंग चालू कर सकते हैं। और जितनी भी यहाँ पे लैंग्वेजेस हैं अवेलेबल फेसबुक पे, वैसे ज़्यादातर लैंग्वेजेस आपको मिल जाती हैं, तो आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो काफ़ी amazing है ये सेटिंग, इसे भी आप एक बार यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। ओके दोस्तों, इसके अलावा एक चीज़ आती है जिसे बोलते हैं your time on Facebook. ये क्या चीज़ है दोस्तों, your time on Facebook पे क्या होता है, यहाँ पे ये आपको बताता है कि आप डेली कितना टाइम स्पेंड करते हैं फेसबुक पर। ओके दोस्तों, इस चीज़ के बारे में मे भी आपको पता हो या मे भी आपको पता ना हो, लेकिन ये चीज़ आपको बताती है कि डेली आप कितना टाइम स्पेंड करते हैं फेसबुक पर, तो इससे आप मैनेज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप मैनेज करना चाहते हैं कि आप एक फिक्स टाइम ही इस पर अपना वेस्ट करें या फिर यूटिलाइज़ करें, तो आप यहाँ पे एक अलार्म सेट कर सकते हैं सेट डेली टाइम रिमाइंडर के नाम से। ओके दोस्तों, यहाँ पे आप 1 घंटा चलाना चाहते हैं तो 1 घंटे बाद ये आपको अलर्ट कर देगा कि you have spend 1 hour in Facebook today. Okay दोस्तों, तो इस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, फ्रेंड्स ऑन फेसबुक का ऑप्शन है, यहाँ से आप अपने फ्रेंड्स को चेक कर सकते हैं। न्यू फीड्स प्रेफरेंसेस, ये क्या चीज़ है दोस्तों, यहाँ पे प्रायोरिटी के हिसाब से आपको आपकी जो फीड्स पे पोस्ट आती हैं वो आपको प्रायोरिटी के हिसाब से आप यहाँ पे कर सकते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे प्रायोरिटी 4 तरीके की होती है, prioritize who to see first, unfollow people, to hide their post, reconnect with people you have unfollowed, apps hidden from news feed. Okay दोस्तों, तो इनको आप अपने अकॉर्डिंग मैनेज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक सेटिंग होती है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे बोलते हैं नोटिफिकेशन सेटिंग। नोटिफिकेशन सेटिंग में दोस्तों बहुत सारी सेटिंग होती हैं। नोटिफिकेशन सेटिंग बहुत तरीके की सेटिंग बहुत तरीके की होती हैं। एक होती है पुश नोटिफिकेशन। पुश नोटिफिकेशन आपको बार बार मोबाइल में नोटिफिकेशन आते हैं, तो उन सब चीज़ों को आप यहाँ से मेंटेन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, जैसे comment की नोटिफिकेशन आपको आती है, ओके दोस्तों, पुश नोटिफिकेशन, तो आप उसे बंद कर सकते हैं। जैसे कि मैंने ईमेल की बंद कर रखी है लेकिन पुश की चालू है, तो इस तरीके से ऊपर देख सकते हैं, इस तरीके से अलर्ट आपको शो हो रहा है। ओके दोस्तों, तो इन्हें आप बंद कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारी नोटिफिकेशन होती है, टैग की होती है, रिमाइंडर की होती है, मोर एक्टिविटी अबाउट you की होती है, update from friends, friend list की है। ओके दोस्तों, तो इन सब चीज़ों को आप मेंटेन कर सकते हैं अगर आप मेंटेन करना चाहते हैं। जैसे कि बर्थडे वगैरह की भी आपने देखी होंगी नोटिफिकेशन आती हैं, तो उनको भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे पुश नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन होता है जिसे आप अलग से ऑफ या ऑन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो काफ़ी अच्छी हैं ये सेटिंग्स, इनको यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। ओके दोस्तों, हो सकता है माइट भी मैंने आपको बहुत कुछ ऐसा बताया जो शायद आपको पता ना हो। ओके दोस्तों, इसके अलावा आप चाहते हैं कि आपको नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे आया करें तो SMS पे आप अपना फ़ोन नंबर ऐड कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ये नोटिफिकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है आज की वीडियो में आपको काफ़ी कुछ समझ में आया होगा। ओके दोस्तों, समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके दोस्तों ये अभी हमने थोड़ा ही बहुत कुछ बताया और हम आपको बाकी वीडियो में बताएंगे, तो ध्यान रखिएगा इस वीडियो को देखने के बाद लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आपको और भी बहुत सारी सेटिंग्स के बारे में फेसबुक की बताएंगे। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी amazing सेटिंग्स और ऐसी amazing वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।